සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
इसमें जो सौ का आंकड़ा छू गया अभी अभी, तीन डिजिट में आ गई, इस सौ के आंकड़े को छूने के लिए पूरे देश और दुनिया के बहुत लोगों ने बड़ी मेहनत की। और पाँच मई 2021 से जब हमने इसको जूम पर मीटिंग को बातचीत करना शुरू किया तो हम सोचते थे कि हमारे सौ का आंकड़ा छू जाए, क्योंकि लोग आते थे, सुनते थे, चले जाते थे, तो उनको ऐसा लगता था कि ये भी कोई संगठन है, थोड़ी देर में बात करेंगे, फिर जेब से थैले से पर्ची निकालेंगे, कूपन निकालेंगे, फिर डराएँगे, धमकाएँगे, संविधान चला गया, आरक्षण चला गया, ये हो गया, वो हो गया, फिर गारंटी देंगे कि हम तुम्हारे सारे अधिकार और सारे संविधान वापस ले आएँगे। फिर किसी सभा में बुलाएँगे, वहाँ बड़े-बड़े होर्डिंग और पोस्टर लगेंगे, झंडे बैनर लगेंगे, बड़े-बड़े माइक, बड़े-बड़े मंच, बड़े-बड़े माला, वहाँ बड़े-बड़े लोग आएँगे, बड़े-बड़े कपड़े पहन के, बड़ी-बड़ी पर्सनैलिटी के साथ में बहुत जोर-जोर से चीखेंगे, चिल्लाएँगे माइक पे, जैसे अभी आसमान के दो टुकड़े कर देंगे, जमीन के चार टुकड़े कर देंगे। और उसके बाद में सब अपने अपने घर चले जाएँगे और फिर तीन चार पांच महीने बाद फिर आएँगे, फिर वही बात करेंगे, फिर पर्ची निकालेंगे थैले से, फिर पर्ची काटेंगे। जैसा सत्तर साल से हमारे व्यवहार में और हमारे रूटीन में चल रहा है। तो यकीन नहीं होता था लोगों को कि जो आंदोलन है, जो समस्या है, उसका कोई समाधान भी हो सकता है। दरअसल लोग मायूस हो गए, हम भी मायूस थे, ऐसा नहीं है लोग ही क्या, हम भी मायूस थे, देख रहे थे क्या चल रहा है क्या नहीं। तो लोगों से कहते थे कि भाई संगठित हो जाओ, तुम हमको कहते हो कि संगठित होना है, संगठित होना है, पर तुम क्यों नहीं संगठित होते? भाई हम ही को क्यों कहते हो कि संगठित हो जाओ, हम तो साधारण लोग हैं, साधारण आदमी हैं। तुमने कहा पैसे दे दो, दे दिए। तुमने कहा इस बार हजार नहीं दो हजार देने, महँगाई बढ़ गई, दो हजार दे दिए। सारे काम हमने तुम्हारे अनुसार किए, जहाँ तुमने बुलाया वहाँ गए, पर हमको इकट्ठा कहने के लिए कहते हो, खुद इकट्ठे नहीं होते, और फिर हमसे कहते हो कि परिणाम आएगा नहीं जब तक इकट्ठे नहीं होगे, तो इकट्ठा होगा कौन? ये बात समझ में नहीं आती कि खुद लोगों को इकट्ठा करते हो और खुद इकट्ठा नहीं होते। ये कैसे कमाल की बात है, ये कैसी बात है कि हमसे कहते हो कि जागृत हो जाओ, जागृत हो जाओ, और तुम खुद सोए पड़े हो।
भाई ये बाबा साहब ने तुमको कौन सा वॉल्यूम पकड़ा दिया, कौन सा संविधान बता दिया, कौन सा नियम बता दिया, क्या कह दिया बाबा साहब ने? तुम बाबा साहब की एक बात लेके आते हो, पे बैक टू सोसाइटी, और कोई बात नहीं लेके आते, और वो भी उसको भी तोड़ मरोड़ के बताते हो। भाई पे बैक टू सोसाइटी का मतलब बाबा साहब ने और भी लिखा हुआ है कि आपको क्या पे करना है, अपना टाइम और अपना रिसोर्सेस। बाबा साहब ने ये तो कहा नहीं कि पे बैक टू संगठन और पे बैक रुपया, पे बैक money. ना तो बाबा साहब ने ये कहा कि संगठन को पे बैक करना है और ना बाबा साहब ने ये कहा कि पे बैक में पैसा देना है। बाबा साहब ने ये कहा है कि सोसाइटी को पे बैक करना है और पे बैक में टाइम देना है, टैलेंट देना है, रिसोर्सेज, यानी जो आप जानते हैं। टीचर है तो बच्चों को पढ़ाए, डॉक्टर है तो फ्री में ओपीडी लगाए, पांच परसेंट अपने टाइम का, यानी कि अगर वो बीस घंटे काम करता है तो एक घंटा दे, आधा घंटा दे। कोई अगर टेक्निकल बंदा है तो वो मदद करे लोगों की, कोई सरकारी अफसर है तो वो लोगों की मदद करे, सरकारी स्कीमों के बारे में बताए, कोई बैंक में है तो वो लोन कराए, लोगों की मदद करे, कोई व्यापारी है तो उनको पांच परसेंट कम में सामान दे, कोई अगर कोई कंपनी है तो वो वहां अपने लोगों को लगाए। ये रिसोर्सेस और टाइम के लिए बाबा साहब ने कहा और तुमने इसको क्विक money में बदल दिया, एटीएम में बदल दिया, क्विक money में, मतलब सीधे सीधे पैसे मांगते हो, आदमी नहीं मांगते।
म्हणजे ते खालचं नाही काढलं. एसी मधून
ये बाबा साहब ने तो हमको आदमी जोड़ने के लिए कहा था, जब ये कहा था कि ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइज का मतलब है कि ऑर्गन का मतलब है कि एक सेंटर में इकट्ठा होना है। ऑर्गेनाइज का मतलब होता है इंग्लिश में कि छोटे-छोटे टुकड़े जब एक सेंटर की तरफ आते हैं, छोटे-छोटे टुकड़े जब एक सेंटर की तरफ इकट्ठे होते हैं, उसको ऑर्गेनाइज बोलते हैं और उस पूरे सिस्टम को ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं।
लाईट लाव. लाईट लाव. हे लावून लागला का रे?
तो बाबा साहब ने तो साफ-साफ कहा है ऑर्गेनाइज। भाई बाबा साहब के इस ऑर्गेनाइज सिस्टम को तुमने जो संगठन है, छोटे-छोटे ग्रुप हैं, उनमें कैसे बदल दिया? हम तो विश्वास करके चले, हमने तो आंख बंद करके विश्वास किया जो तुमने कहा, तुमने विश्वासघात कर दिया। तुमने कहा कि हम बाबा साहब का जो कारवां है उस कारवां को जहां बाबा साहब ने छोड़ा है उससे आगे लेके जाएंगे। और सत्तर सालों में परिणाम यह हुआ कि बाबा साहब ने जहां कारवां छोड़ा था वो तो वहीं चला गया पीछे। तुमने बाबा साहब की बात भी नहीं मानी। बाबा साहब ने स्पष्ट कहा था कि मेरा कारवां अगर आगे ना बढ़ा सको तो पीछे मत करना। भाई ये कौन सा काम किया तुमने, ये कौन सी जनजागृति करी तुमने कि जैसे जैसे जागृति करते गए वैसे वैसे जो बाबा साहब का कारवां पीछे जाता गया। ये दुनिया का कौन सा अजूबा कारवां है, ये दुनिया का कौन सा अजूबा जागृति है, ये दुनिया का कौन सा अजूबा आंदोलन है। दुनिया देखती है तो हंसती है। उनतीस लाख संगठन लगे पड़े हैं, चार लाख एक्टिवेट हैं। अगर चार लाख एक्टिवेट की भी हम मान लें तो साढ़े सात सौ जिलों में एक जिलों में कितने आते हैं? हजारों संगठन आते हैं एक जिले में।
सबने पढ़ाई के अलग बना रखे हैं, एजुकेशन के संगठन, धर्म के संगठन अलग अलग बना रखे हैं, धर्म के मठ अलग अलग बना रखे हैं, भिक्खु सब अलग अलग चल रहे हैं, उपासक सब अलग अलग चल रहे हैं, संस्थाएँ अलग अलग चल रही हैं। सरकारी कर्मचारियों के इतने इतने संगठन बना रखे हैं, फिर भी डिमोशन हो गई, प्रमोशन चली गई, आरक्षण चला गया। भैया कैसे सरकारी कर्मचारियों के संगठन बना रखे हैं? इतने सारे सामाजिक संगठन बना रखे हैं, फिर भी समाज टुकड़ों में टूट गया। पहले तो 6743 जातियों में तोड़ा और 6743 जातियों को बाबा साहब ने जब तीन गठरी में इकट्ठा कर दिया S C S T OBC में, तो तुमने फिर दोबारा से उनतीस लाख संगठन बना के उनतीस लाख हिस्सों में तोड़ दिया। वही काम जाति करती हैं अलग अलग करने का, और वही काम संगठन करते हैं। कोई भी संगठन किसी भी हालत में दूसरे संगठन को फूटी आँख से नहीं देखता। उनमें आपस में बैर रहता है, उनमें झगड़ा रहता है, तेरी पर्ची क्यों काटूं, उसके संगठन की पर्ची क्यों कट गई, पैसे का मतलब मेरे आदमी से पैसा क्यों ले आया, मेरी आसामी से पैसा क्यों ले आया, उसके पास क्यों चला गया, उसको दिया मुझको नहीं दिया, मुझको क्यों नहीं देते हो। तो जोड़ने की बात नहीं करते कि तेने कितने आदमी जोड़े, मैंने कितने जोड़े, आओ उन आदमियों को एक साथ इकट्ठा करके जोड़े तो काम बन जाएगा। जब भी बात होती है पैसे की लेन देन की होती है, या तेरा फ़ोटो कितना छपा, तू मंच पे कितनी बार गया, तूने कितनी माला पहनी, तूने कितना लंबा भाषण दिया, तेरा कहाँ का नाम हो रहा है, तुझे आपके कोई टिकट मिलेगा या नहीं मिलेगा। भाई कर क्या रहे हो और क्या करने के लिए हमें कह रहे हो? ये बात बहुत सारे लोगों से बार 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 कही गई कि भाई सारे अधिकार जा रहे हैं, तुम्हारी आँखों के सामने जा रहे हैं, तुम्हारे होते सोते जा रहे हैं। पॉलिटिकल जो लोग हैं उन्होंने भी बहुत सारे संगठन बना लिए। जो समण समाज की पॉलिटिकल पार्टियाँ हैं वो भी हज़ारों में हैं। भाई हज़ारों पॉलिटिकल पार्टियाँ तुम कैसे जीतोगे? इसका सवाल का जवाब कोई देने को तैयार नहीं है। और तुम इकट्ठे क्यों नहीं होते? जब तुम में इतनी ही जागृति है कि तुम सत्ता प्राप्त करना चाहते हो तो इकट्ठे होकर नहीं करते। तुम्हें इतनी जागृति नहीं है कि बिना इकट्ठे हुए तुम सत्ता भी प्राप्त नहीं कर सकते। तो ये जो जितने भी स्कैटर्ड लोग हैं, बिखरे हुए लोग हैं, इन्होंने बाबा साहब की बात नहीं मानी और हमको कहते हैं संगठित हो जाओ, और खुद होते नहीं है। इस समस्या के समाधान के लिए बहुत सारे लोगों से बात की गई, बार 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 उनको बुलाया गया। फिर उनको दिल्ली में एक बहुत अच्छी जगह मीटिंग भी की गई, वहाँ समाज से पैसा इकट्ठा करके उनकी दावत भी की, उनके हाथ भी जोड़े, उनके सब उनको बताया, और वो रिकॉर्डेड है हमारे पास में, उसका वीडियो है। जो लोग वहाँ आए थे उनको एक ही बात कही थी कि भाई जुड़ेंगे जीतेंगे, इसी पे बात करनी है, अब ये देखते कर लोगे तुम कैसे जुड़ोगे। सब लोगों ने खूब बातें करी, मगर क्या बात है कि मेरा संगठन सबसे अच्छा, मेरा काम बहुत बढ़िया।
और उनकी जो छुपी इच्छा थी, जो भाषण में वो नहीं कह पाए, वो ये कह रहे थे कि सारे के सारे मेरे नीचे आ जाओ भाई, मेरे को नेता मान लो। या हर आदमी अपने आप को पहले नेता मानो, तब वो काम करेगा। और काम भी क्या करेगा, जो काम चल रहा है उससे तो सब कुछ जा रहा है। बात नहीं बनी, वो रोटी वोटी खा के चले गए, पैसा मट्टी हो गया, टाइम खराब हो गया। तो एक बात समझ में आई कि भाई नेताओं की मजबूरी है। देखो नेताओं को क्या होता है कि जब बीच की कुर्सी मिल जाती है, भाषण देना मिल जाता है, उनके नाम छपते हैं, उनको फोटो छपते हैं, तो वो ना कुछ चने के झाड़ पे चढ़ जाते हैं। उनको लगता है कि बस अब मैं अगली बार मुख्यमंत्री बनने वाला हूं, अब मैं अगली बार प्रधानमंत्री बनने वाला हूं, अब मैं कैबिनेट मिनिस्टर बनने वाला हूं, लाल बत्ती की कार आने वाली है, दो चार अफसर जी जी साहब जी साहब करेंगे, मेरी चलेगी, कुछ पैसा वैसा भी मैं कमा लूंगा, मेरा थोड़ा रुतबा होगा और मेरा मान होगा, सम्मान होगा, प्रतिष्ठा होगी। उसके गले में जो मालाएं मालाएं पड़ती हैं, जो पटके सटके पड़ते हैं, जो वो टोपियां सोपियां पहनते हैं, वो उनको खत्म कर देती हैं। उनको अहम हो जाता है कि वही कर सकते हैं और वहम हो जाता है कि उनके अलावा कोई और कर नहीं सकता। ये एक बीमारी है, ये बीमारी हमारे बहुत लोगों को हो चुकी है, इसलिए वो आपस में कभी चाय भी नहीं पीते। आपने ध्यान दिया हो, सभी प्रकार के संगठनों के जो लीडर हैं या लोग हैं या जिनको हम अपना अगुआ मानते हैं, नेता मानते हैं, वो बाबा साहब के जन्मदिन पर भी एक साथ बैठ के चाय नहीं पीते। कभी नहीं देखा होगा आपने एक भी फोटो, एक दूसरे को गाली बकते रहते हैं। वैसे मान्य मान्य करेंगे मगर पीछे गाली बकते रहते हैं और काटने का काम करते रहते हैं। और जो जितने भी हमारे लोग हैं, ये नेता हैं, इनको कभी आपने बाबा साहब के मरण दिन पे भी इकट्ठे नहीं देखा होगा। भाई दुख में आदमी इकट्ठा हो जाता है तो सुख में ना हो तो दुख में हो जाए। चलो हैप्पी बर्थडे बाबा साहब पे नहीं आ रहे हैं, अलग अलग मना रहे हैं, कोई बात नहीं। तो दुख में तो दुनिया को एक मैसेज देना चाहिए कि दुख में हमारा पूरा समाज समण संगम साथ है, अपने बाबा साहब के दुख में हम एक हैं और बाबा साहब के सच्चे बच्चे हैं और उनकी बात मानते हैं ऑर्गेनाइजेशन। देखो एक दिन तो आए, एक दिन भी नहीं देखा होगा आपने। मैंने पूरी जिंदगी में कभी सारे नेताओं को एक मंच पर नहीं देखा और इसको वो कभी हमारे लोगों को एहसास नहीं कराने देते कि हम अलग अलग हैं। जिन जिनको वो दुश्मन दुश्मन करते हैं, वो दुश्मन भी दुख में एक साथ मिल जाएंगे। उनके चाय पीते हुए, उनके शादी ब्याह पे फोटो खींचे हुए, गले में हाथ डाले हुए, हंसते हुए मिल जाएंगे। जिनको वो दुश्मन दुश्मन करते हैं वो सारे एक हैं, वो दुख में सब एक हो जाते हैं, हमारे खिलाफ सब एक हो जाते हैं, मगर ये हमारे खिलाफ भी सबको बांटते हैं। इस समस्या का क्या समाधान हो, क्या नहीं हो, थक लिए, हार लिए और आंखों के सामने सारे अधिकार जा रहे हैं, क्या करें? तो फिर ये बात समझ में आया, भाई रे इन नेताओं का भरोसा छोड़ दो, इन संगठनों का भरोसा छोड़ दो, ये तो खुद हमारे भरोसे हैं।
अपने भरोसे आ जाओ अत दीपो भव बन जाओ तो हमारे बच्चे बच जाएँगे। और इनको कुछ मत कहो, इनको सिर्फ़ संगठनों को एक बात कहो, पैसा देंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब। नेता तुम ही रहोगे भाई हमारे, हम ही तुमको नेता मानेंगे और जो तुम कहोगे वो करेंगे, मगर अब तुम्हें पैसा देंगे तब, इकट्ठे होके आओगे तब। और तुम्हें इकट्ठा होना पड़ेगा क्योंकि समय हमारे पास नहीं है। ये बात इनको सबसे बुरी लगती है। कल मैं हरियाणा में था, वहाँ चार पाँच लोग बता रहे थे, कह रहे थे जी कि हरियाणा के जो भारतीय बौद्ध महासभा के जो प्रधान हैं, वो मेरे को गाली बक रहे हैं। मतलब उन लोगों को गाली बक रहे हैं। वो हर साल कुछ पर्ची वर्ची कटवाते थे तो उन्होंने कहा जी इकट्ठे होके आओगे, पैसे देंगे तब, इकट्ठे होके आओगे जब। वहाँ कई सारी धर्म की संस्थाएँ हैं। तो मैंने कहा, भाई फिर आपने क्या कहा? कहना जी, मैंने तो उनसे ये कहा कि भगवान बुद्ध ने अलग अलग रहने के लिए थोड़ी कहा है। भगवान बुद्ध ने तो ये कहा है, संघं शरणं गच्छामि, एक संघ में रहना है। भगवान बुद्ध ने पूरी ज़िंदगी एक संघ बनाया। तुम भगवान बुद्ध के अनुयायी हो या दुश्मन हो? मैंने कहा, फिर? फिर वो कहने लगे जी कि पैसे दो। तो मैंने उनसे कहा कि तुम्हें धम सिखाना है या पैसे लेने हैं? भाई धम सिखाओ तुम, पैसे से क्या लेन देना? भगवान बुद्ध ने कब पैसा लिया? जिस भगवान के तुम उपासक बनते हो, जिस भगवान बुद्ध के बौद्धाचार्य बनते हो, उस भगवान बुद्ध का नियम क्यों तोड़ते हो? तुम कैसे बौद्धाचार्य हो? भगवान बुद्ध ने तो जीवन में कभी पैसा लिया नहीं, फ्री में पढ़ाया। तुम धम सिखाने का पैसा लेते हो। ये तो अधम का कार्य है। धम्म सिखाने के लिए कोई धम्म का पैसा ले, सिखाने का पैसा ले, पर्ची काटे बड़े बड़े बैनर बनाए, पोस्टर करे। तो मैंने कहा, भाई फिर क्या हुआ? कह रहा जी वो बिखर गए। कहने लगे, मेरे को धम्म सिखाते हो। तो उन्होंने कहा, जी मैं आपको क्या धम्म सिखाऊँगा? मैं तो खुद ही अधम में फंस गया इतने दिन से। अब मेरी आँख खुली है कि लोग इकट्ठे करने हैं, पैसा इकट्ठा नहीं करना है। पैसा तो हाथ का मैल है। जितने भी हमारे संत हुए हैं, जितने भी लोग हमारे आए हैं, अब तक जो आए हैं, उन्होंने किसी ने पैसा नहीं मांगा, कभी नहीं मांगा। फिर भी हम पैसा देने को तैयार हैं, पर कुछ जागृति में कुछ रिज़ल्ट तो आना चाहिए, परिणाम तो कुछ आता नहीं है। और मैं अगर आपसे परिणाम के बारे में पूछ रहा हूँ तो इसमें बुरा क्यों मान रहे हो आप? आप बताओगे अब तक प्रबुद्ध भारत क्यों नहीं हुआ? संस्थाएँ जितनी हैं वो सब एक क्यों नहीं हुई? इसका जवाब हो तो मुझे दो, मैं कब मना करता हूँ? मैं तो आज ही उपासक हूँ, तब भी हूँ। बड़े पोलाइटली, बड़े प्यार से उन्होंने ये बात कही, मगर वो जो नेता थे वो बड़े गुस्से में रहे, बड़ा उनको उलझुल बोला। और बाद में वो ये कहने लगे जी कि मुझे शर्म आती है कि मैंने जो जिस व्यक्ति को मैं ये मानता था कि ये धम्म जानते हैं, वो तो इतना ज़्यादा गुस्से में और इतना ज़्यादा गाली गलौज की कि मुझे खुद शर्म आती है, मैं क्या बताऊँ आपको। ये घटनाएँ अभी आने वाली हैं, बढ़ने वाली हैं। कारण क्या है कि जिस व्यक्ति को आप कोई सहयोग दोगे, वो अपना अधिकार समझ लेता है। हर साल दो बार, तीन बार पर्ची पर्ची कटवाने का अधिकार समझ लेता है, वो अपनी जवाबदेही नहीं समझता। वो नहीं समझता कि उसने जो मदद मांगी है या जो वो काम कर रहा है, उसका कहीं जवाब भी देना है। और जवाब कौन लेगा? जवाब वही लोग लेंगे जिनके लिए काम कर रहा है। तो जवाब तो लेते रहना चाहिए। जवाब के लिए तो बाबा साहब ने पूरे पार्लियामेंट में अधिकार दिए हैं कि भाई पूछते रहो क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है।
सरकार से पूछते रहो। जब सरकार से पूछने का अधिकार है, पार्लियामेंट में पूछने का अधिकार है तो जो हमारे अगुआ लोग हैं उनसे कौन पूछेगा? उनसे पूछने के लिए अमेरिका से तो कोई आएगा नहीं। हम ही लोग परेशान है तो हम ही पूछेंगे। अच्छा अब तक हमने नहीं पूछा। सत्तर साल में हमने आँख बंद करके उनकी बात मानी, करोड़ों रुपया दिया है। जिन लोगों की साइकिल पर चलने की हिम्मत नहीं होती थी, वो फॉर्चुनर में चल रहे हैं। वो पैंतीस, पैंतालीस पैंतालीस लाख की गाड़ी में चल रहे हैं। छोटी गाड़ी में भी नहीं चलते। कोई बात नहीं, चले, समाज का पैसा है, खूब लुटाओ, पर समाज को तो कुछ मिलना चाहिए। यही तो पूछ रहे हैं कि भाई मिला कुछ नहीं है। तो उनको इकट्ठे होने के लिए कहते हैं तो उनको आग लग जाती है कि हमको इकट्ठा होने के लिए कह दिया, हमको नसीहत कह दिया। अरे भाई तुम ही तो कहते हो कि सबको इकट्ठा होना है, हम तो तुम्हारी बात तुमको कह रहे हैं, कोई नई बात थोड़ी कह रहे हैं। हम तो बाबा साहब की बात कर रहे हैं, हम तो अपने संत कबीर की बात कर रहे हैं कि साधु संगत में रहो, सब लोगों की बात कर रहे हैं। बताओ हम इसमें क्या बुरा कर रहे हैं? मतलब हम इतना भी ना कहें कि हम पैसे भी दे रहे हैं, हम रैली में भी आ रहे हैं, हम मीटिंग में भी आ रहे हैं, हम झंडा भी उठा रहे हैं, फिर भी हम मरे जा रहे हैं। हम अपने मरने का भी ना ज़िक्र करें और ये भी ना पूछें कि हमारे बच्चों का परिणाम क्या होगा, क्या नहीं होगा। हमारे तो गले में थूकने की हांडी और पीछे झाड़ू आने वाली है दस साल के अंदर। तुमको दिखाई देता, हमको दिखाई देता, भैया बच्चे हमारे हैं। ये बात जब उनको कही नहीं माने तो फिर बोला, भैया हम अपने पैरों पर खुद ही खड़े हो जाते हैं। वैसे भी किसी का सहारा लेना बेकार है और किसी महापुरुष ने कभी नहीं कहा, क्योंकि डॉक्टर Ambedkar अकेले थे, अपने पैरों पर खड़े हुए तो बहुत कुछ कर गए। हम तो बहुत सारे हैं, अब तो हम डॉक्टर Ambedkar के बहुत सारे बच्चे हैं और बुद्ध अकेले ही चले, फिर कारवां बनता चला गया, बात बनती चली गई। तो ऐसे ही हमको इकट्ठे हो जाना चाहिए। तो ये सोच के सब लोगों से बातचीत की। कुछ लोगों को बात समझ में आई, कुछ को लगा कि ये भी शायद नेतागिरी का मामला होगा, ऐसा होगा, वैसा होगा। तो ये देखा कि भाई आखिर हमारी दिक्कत कहाँ है? ये जितने भी जो संगठन है उनतीस लाख, इनके होते सोते हमारा मामला खराब क्यों हो रहा है? तो समझ में आया कि भाई संगठनों से संगठन लड़ता है और संघ से संघ लड़ता है और पढ़े लिखे आदमी से पढ़ा लिखा आदमी जिरह करता है, तर्क वितर्क करता है और अनपढ़ से अनपढ़ करता है। ये नियम है प्रकृति का। आप किस, कोई भी आदमी अगर मान लो कानून का जानकार है और उससे रिक्शा वाला तर्क करे, वो नहीं कर सकता। उसको पहले कानून का जानकार होना पड़ेगा। तो संघ बनाना चाहिए। तो संघ कैसे बने? तो याद आया कि हम रोज तो गाते हैं संघं शरणं गच्छामि, ये कौन सा संघ है, जरा इसको देख लेते हैं। तो पता चला कि बुद्ध ने हमको ये नहीं कहा भिक्खु शरणं गच्छामि, ऐसा नहीं कहा है, भिक्खुणी शरणं गच्छामि, ऐसा नहीं कहा है। बुद्ध ने सिर्फ़ संघं शरणं गच्छामि कहा है। और भिक्खु का शरण जो संघ है वो अलग होता है, चार तरह के संघ दिए हुए हैं, भिक्खु का अलग होता है। तो भिक्खु की संग, संघ में भिक्खु जाएगा, हम क्यों जाएँगे, हम क्या भिक्खु हैं? तो भिक्खुणी की संघ में शरण में भिक्खुणी जाएगी, हम क्यों जाएँगे, हम क्या भिक्खुणी हैं? तो हम उपासक की शरण में जाएँगे, हम समण लोगों की, क्योंकि समण तो सारे ही हैं, भिक्खु भी है, भिक्खुणी भी है, हम भी हैं, तो ये पूरा समण संघ होता है। तो हम उपासकों के संघ की शरण में जाएँगे और जो उपासिका है वो उपासिकाओं की संघ की शरण में जाएँगे। ये पूरा वाक्य है, इसको कोई नहीं बताता। तो समझ में आया कि भाई ये संघ क्या बुद्ध ने बनाया था? तो पता चला कि ये बुद्ध ने नहीं बनाया, ये तो बुद्ध से पहले जो बुद्ध के दादा दादी और जो बुद्ध की नाना नानी थे, यानी हमारे दादा दादी, हमारे नाना नानी, हमारे पर दादा, हमारे पर नानी, पर नाना, पर दादा, उन्होंने बनाया है, हमारे पहले लोगों ने, बुद्ध से पहले। तो कैसे बनाया है? तो बाबा साहब की किताब जब उठाते हैं तो उसमें साफ़ साफ़ लिखा हुआ है। संघ की बैठक बैठी, उसमें सिद्धार्थ गौतम ने एक बात नहीं मानी, उसमें संघ ने उनके खिलाफ एक आदेश दिया, बुद्ध को वो आदेश मानना पड़ा और बुद्ध को साक्य जो घर था, साक्यों का जो कबीला था, साक्य गणराज्य वो छोड़ना पड़ा। यानी संघ हमारा उस समय था। तो देखिए भाई, संघ के नियम नियम ही कहीं हैं। तो पूरी मोटी एक किताब है विनय पीटक के नाम से। अच्छा विनय पीटक को छोड़ दो, हर धम्म पद में, हर पद में, हर सूत्र में, त्रिपिटक में जो ओरिजिनल है वो चेक हो जाता है, वो हर एक सूत्र संघ का नियम है और वो नियम बहुत बढ़िया है। तो फिर ये देखा कि भाई ये इतने बढ़िया नियम है, इन पे हम क्यों नहीं चल रहे? तो पता चला कि हमको छोड़ के सारी दुनिया चल रही है। यानी हम जिस संघ के मालिक हैं, हम जो समण संघी हैं, हम ही अपने नियम को, अपने बाप दादाओं की प्रॉपर्टी को नहीं इस्तेमाल कर रहे, सारी दुनिया कर रही है, भारत में भी लोग कर रहे हैं और संघ के नाम से कर रहे हैं। और वही नियम है सारे के सारे, वही दो चार नियम उन्होंने बदले हैं जो खराब है, जिसकी वजह से वो पतन जाता है। तो ये कमाल लगा, आँखें फटी की फटी रह गई। अरे नियम हमारे, फिर देखा ये नियम कहीं बाबा साहब ने भी इस्तेमाल करें नहीं करें, तो भाई आँख जितनी खुल सकती थी उतनी खुल गई। पूरा का पूरा संविधान विनय पीटक पर है। भारत गणराज्य संघ, बाबा साहब ने इसीलिए दो किताब दी है, दोनों किताब एक हैं, भगवान बुद्ध और उनका धम्म और भारतीय संविधान दोनों एक है। मगर उन्होंने ये, चूँकि वो बहुत दुनिया के नंबर वन के इंटेलिजेंट व्यक्ति रहे हैं बाबा साहब Ambedkar, इसलिए उन्होंने दोनों को कभी एक नहीं कहा। कहा है, बहुत बारीक शब्दों में कहा है, कटके सर बताते हैं, मगर उन्होंने ओपनली नहीं कहा। क्यों? क्योंकि संविधान पूरे के पूरी दुनिया के लिए है और जो भगवान बुद्ध और उनका जो धम्म है वो खास तौर से समण संघ यानी हमारे जैसे लोगों के लिए है, उनके लिए पहली जरूरत है। वैसे दुनिया चाहे तो पढ़े, कोई दिक्कत नहीं है, और दुनिया फॉलो भी करती है, मगर डिफरेंस रखा है थोड़ा सा। इसलिए हमको संघ के नियम पे चलते हुए आगे बढ़ना चाहिए। ऐसा सोचकर एक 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 संघ का नियम बताना शुरू किया। देखें लोगों को याद है या नहीं है, लोगों के पुराने खून में है या नहीं है, पुराने जीन में है या नहीं है, पुराने संगी है ना, तो याद जल्दी आ जाना चाहिए। तो कमाल ये हुआ कि थोड़ा सा बताया और लोगों ने पूरा समझ लिया और लगे धड़ाधड़ मीटिंग करने, लगे धड़ाधड़ मिलने। फिर तो यहाँ संख्या लगातार लगातार बढ़ती रही। आज भी हरियाणा में दो मीटिंग हुई है, एक तीन मीटिंग हुई है, एक एक्चुअल हुई है, एक वर्चुअल हुई है और दो एक्चुअल हुई है, जमीन पर हुई है। महाराष्ट्र में मीटिंग चल रही है, अभी तो कोविड आ गया, वरना वहां भी कम से कम 500 लोगों की मीटिंग आज बिजनौर में थी। कोई बात नहीं, वो मीटिंग की डेट अभी बता देना जब इस पोर्टल पर खत्म करेंगे कि कब की है, तो वो मीटिंग दोबारा होगी। मीटिंगें तो बहुत होंगी। तो छोटे छोटे नियम क्या थे जुड़ने और जोड़ने के लिए?
जो संघ होता है वो कभी पैसे नहीं लेता और दुनिया पैसे ले रही है, हम तो लुट गए। जुड़ने और जोड़ने के लिए हर व्यक्ति अपना खाना साथ लेके आता है, हम तो दावतों में लुट गए। अपना ही पैसा देते हैं, रुपया देते हैं हज़ार, दावत मिलती है सौ रुपए की, नौ सौ रुपए वो ले जाता है जो दावत का इंतज़ाम करता है। लुट गए, पिट गए, हम तो दावत खा खा के मर गए, हम तो हमारा तो सारी सारी जागृति वहीं खराब हो गई। तो संघ कहता है, संघ का नियम है, हर व्यक्ति की इज़्ज़त है तो नर को सर कहना है और महिला को बहन जी कहना है तो ना कोई छोटा है ना ना बड़ा है। तो पता चला यहाँ तो पूरे दिन सर सर कह के और साफ़ साफ़ कह के और बाबूजी बाबूजी कह के सर पर चढ़ा रखा है, वो नीचे नहीं उतरते लोग। और समण संघ में तो सारे बराबर होते थे। तो देखा कि समण संघ में कोई नेता नहीं होता। तो कभी समण संघ में नेता नहीं होता तो क्या बुद्ध भी नेता नहीं थे? तो आगे जाके देखा तो देखा कि बुद्ध भी नेता नहीं थे। संघ की और बुद्ध ने साफ़ साफ़ कहा है कि मेरे बनने के बाद में संघ ही संघ का नेता होगा, धम ही धम का नेता होगा। तो नेतागिरी खत्म है इसमें इसमें कोई नेता ज़िंदगी में बन ही नहीं सकता। इसमें कोई तो देखा कि इसमें कुछ जो पुराने समण संघी हैं, क्या उनके नाम चल रहे हैं? तो पता चला उनके नाम भी नहीं है। यानी कि व्यक्ति का नाम कभी उसमें आता ही नहीं है, व्यक्तिवाद ही नहीं है इसके अंदर। भाई ये तो बहुत बढ़िया नियम है। जैसे जैसे बताते गए, वैसे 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 चलते रहे। तो देखा भाई इसमें जो इसमें डिसीज़न होते हैं, ये काम कैसे करता है? तो पता चला कि इसकी सभा बैठती है, सन्निपात बाहुल बोलते हैं उसको। वहाँ एक व्यक्ति को ज़िम्मेदारी देती है, जैसे आज यहाँ पर वेद प्रकाश जी सभा चला रहे हैं, बस आज आज के लिए चला रहे हैं, अभी चलाएँगे, जैसी मीटिंग खत्म होगी खत्म, फिर वो नॉर्मल। ऐसे ही वहाँ किसी को कह दिया तू सभा चला ले, वो सभा चलाता था। बाकी जिसको परेशानी होती थी वो बोलता था, बाकी लोग समाधान निकालते थे, बहुमत से पास होता था। यही तरीका बाबा साहब ने संविधान में दिया। तो भाई ये तो बहुत बढ़िया है, हर एक की बात की सुनी जाती है। ना यहाँ कोई छोटा, ना कोई मोटा, ना कोई गोरा, ना कोई काला, ना किसी की जात, ना किसी का वर्ण, ना ना किसी का गोत्र, ना ना किसी का पैसा, ना अमीर, ना ना गरीब, ना मजदूर, ना मालिक। यहाँ सिर्फ़ व्यक्ति होना चाहिए, समण समाज में पैदा होना चाहिए, वो समण संगी है। तो बम्बड़ का यहाँ कोई काम नहीं है। बम्बड़ वाले लोग तो वैसे भी बहुत सारा अपना संघ बना चुके हैं, बहुत पहले से बना चुके हैं, और वो उनके पास सारी कार हैं, सारी फैक्ट्री है, सारी इंडस्ट्री है, सारी नौकरियाँ हैं, सारी एजुकेशन है, उनके पास सब कुछ है। हमारा उनसे कोई लेना देना नहीं है, हमारा तो अपने ही जो समण संघ के लोग हैं, क्योंकि उन्हीं के वेलफेयर के लिए काम करना है। तो भाई सब इकट्ठे हो जाएँगे तो कैसे होगा? तो जब इकट्ठे हो जाते हैं तो राजा पसंजीत जो था वो उनकी बात मानता था। संघ में जब सारा संघ बैठता था तो राजा पसंजीत भी लोगों के साथ नीचे बैठता था। तो वो पूछता था, बुद्ध कहते थे कि भाई संघ में ये दिक्कत आई है, लोगों की ये बात है, तो राजा पसंजीत को माननी पड़ती थी। तो इसका मतलब यह है कि जो वैधानिक व्यवस्था है, जो पार्लियामेंट के अंदर वैधानिक व्यवस्था है, वो संघ के अधीन रहती है। यानी अगर जहाँ लोग ज़्यादा जुड़ेंगे वो पार्लियामेंट को वो बात माननी पड़ेगी।
तो कभी ऐसा कैसे हो सकता है? तो उसको भी देखा, दो अप्रैल को हम इकट्ठे हुए तो हमारी बात पार्लियामेंट ने मान ली तो इसका मतलब ये बात भी सच है। चलो हमारी बात छोड़ो, किसान इकट्ठे हुए तो किसानों की बात मान ली तो किसान इकट्ठे होकर संघ बनाया, उनकी बात मान ली। चलो किसानों की बात छोड़ो, विदेशियों की बात करते हैं। तो अंग्रेज़ों के खिलाफ जब भारत के सारे लोग इकट्ठे हुए तो अंग्रेज़ों, भारत छोड़ो आंदोलन चला तो अंग्रेज़ भी छोड़ छोड़ के चले गए क्योंकि भारत में संघ बन गया। तो इसका मतलब ये संघ का जो फार्मूला है, जो बुद्ध से पहले लोगों ने दिया है, वो सब जगह काम करता है। और यहाँ तक कि जानवर भी संघ में रहते हैं, चींटियाँ भी संघ में रहती हैं, सब संघ में रहते हैं, पेड़ पौधे भी संघ में रहते हैं, झुंड में रहते हैं, और जो झुंड में रहते हैं वो बच जाते हैं सारे सारे। तो ये पुराने फार्मूले हैं। और भी फार्मूले जैसे जैसे ज़रूरत पड़ती रहेगी वैसे वैसे आते रहेंगे। अब काम काफ़ी चल रहा है, अब डॉक्टरों का अलग संघ बन गया है, वकीलों का अलग बनने वाला है, इंजीनियरों का अलग संघ बनने वाला है, महिलाओं का संघ बन चुका है, जो बड़े लोग हैं, बुज़ुर्ग लोग हैं, उनका संघ अलग बनने वाला है। धीरे धीरे करके ये संघ के घटक बनते जा रहे हैं। पहले भी ये संघ के घटक थे, क्योंकि काम बढ़ता है तो होता है। धीरे धीरे ये मीटिंग चारों तरफ़ फैल रही है। इसलिए जो बिजनौर की आज मीटिंग हुई है, उसमें सब लोगों को एक काम करना है, जुड़ना है जुड़ना है जुड़ना है जुड़ना है। ना किसी से झगड़ा करना है, ना किसी से लड़ना है। और संगठनों को एक बात कहनी है, पैसे देंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब। ये हमारा राइट है। अगर इकट्ठे होके नहीं आते हो तो अलग अलग पैसे देने का फ़ायदा नहीं है। कम से कम पैसा तो बचे। अगर जनजागृति नहीं हो रही है, अगर अधिकार नहीं बच रहे तो पैसा बचे, काम आता है पैसा, तो इसलिए पैसा बचा के रखो। और यकीन मानना, अगर ये प्रचार आप करके अच्छी तरह से कि पैसे देंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब, एक साल के अंदर ये सारे इकट्ठे हो जाएँगे। ये सारे इकट्ठे हो जाएँगे, काम इनको ही करना है, नेता यही रहेंगे। तो ये नेता रहें, ये काम करें, इकट्ठे होके आ जाएँगे तो हमारी जान छूट जाएगी, तो हमारी जान बच जाएगी। तो गले में हांडी और पीछे झाड़ू टल जाएगी। अगर ऐसा नहीं कर पाए हम तो ये टलेगी नहीं। इसलिए जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी हमको जुड़ना है और जोड़ना है, जुड़ना है और जोड़ना है, जुड़ना है और जोड़ना है। तो यही कंसेप्ट है, पुराना कंसेप्ट है, किसी ने बनाया नहीं है, बहुत पहले से चला रहा है। यहाँ सब लोग जितने भी हैं बराबर हैं, सब बराबर काम कर रहे हैं। जो ज़्यादा काम करते हैं वो स्पोक हैं, एक्टिव मेंबर हैं, बाकी मेंबर इसके सारे के सारे ही हैं। और रोज कंसेप्ट में बताते हैं, वीडियो बताते हैं। फिर भी अगर किसी का कोई नया साथी जुड़ा हो, कोई प्रश्न हो तो वो पूछ सकता है। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu.